तो कमेंट में यह बताइएगा आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। जय हिंद Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा और अपने फ्रेंड रिलेटिव के साथ जरूर शेयर भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का Important Current Affairs. 17 और 18 सितंबर का जो बचा हुआ Current Affairs वो हम लोग देखेंगे आज के, आज के वीडियो में, 17 सितंबर और 18 सितंबर दोनों ही दिन के। तो आज, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं हम लोग अपनी राष्ट्रीय राजधानी नई Delhi के समाचार से। नई Delhi में, Delhi में नई, नए मुख्यमंत्री ने शपथ ग्रहण ले लिया है, नए मुख्यमंत्री बन गई हैं, उनके बारे में समझेंगे। सबसे पहले मुख्यमंत्री कौन थे, सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन है, सबसे लंबा कार्यकाल की Delhi में मुख्यमंत्री के रूप में किनका रहा है, तो पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है, इसके बारे में कंप्लीट इसी वीडियो में देखते हैं। तो केजरीवाल जो Delhi के मुख्यमंत्री थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है 15 सितंबर, यहाँ 15 हो जाएगा, 15 September 2024 को, 15 September 2024 को इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो इनके बारे में समझ लेते हैं। ये सातवें मुख्यमंत्री थे Delhi के, Delhi के सातवें मुख्यमंत्री थे। इन, इन्होंने जब पहला, पहली बार पदभार ग्रहण किया था 28 दिसंबर 2013 में और 14 फरवरी 2014 तक ये मुख्यमंत्री थे Delhi के। उसके बाद 14 फरवरी 2014 से 2024 तक, 15 सितंबर 2024 तक ये मुख्यमंत्री थे Delhi के, मुख्यमंत्री के रूप में। 15 सितंबर को उन्होंने इस्तीफा दे दिया है केजरीवाल। 21 मार्च को, इनको 21 मार्च 2024 को गिरफ्तार किया गया था ईडी द्वारा और सीबीआई द्वारा भी गिरफ्तार किया गया था और 13 सितंबर 2024 को इन्हें, इनको रिहा किया गया है। Delhi के गवर्नर कौन है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, तो वी के सक्सेना, इन्हें, इनका भी नाम ध्यान रखिएगा। अरविंद केजरीवाल के बारे में और एक इंपॉर्टेंट है प्रश्न यहाँ बन सकता है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार इनको मिल चुका है 2006 में। 2006 में अरविंद केजरीवाल को रमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिल चुका है। और 21 मार्च 2024 में इनको गिरफ्तार किया गया था और 13 सितंबर 2024 में ये रिहा हुए हैं दिल-, Delhi से। चलिए अरविंद केजरीवाल के बारे एक एक पॉइंट हम लोग समझ लिया। अब थोड़ा समझ लेते हैं मुख्यमंत्री कौन-कौन है। तो Delhi के पहले मुख्यमंत्री कौन है, तो चौधरी ब्रह्म प्रकाश, चौधरी ब्रह्म प्रकाश हैं। और इनका कार्यकाल कब था, 17 मार्च उन्नीस सौ बावन, nineteen fifty two, nineteen fifty two से 1955 तक, 12 फरवरी 1955 तक इनका कार्यकाल था, 1955 तक इनका कार्यकाल था। चौधरी ब्रह्म प्रकाश पहले सीएम ऑफ Delhi.
पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? सुषमा स्वराज, बीजेपी की नेता है सुषमा स्वराज, पहली महिला मुख्यमंत्री। ये पांचवी मुख्यमंत्री के रूप में, ये पांचवी Delhi में पांचवी मुख्यमंत्री थी। पहली तो चौधरी ब्रह्म प्रकाश थे, पहली महिला मुख्यमंत्री सुषमा स्वराज। इनका कार्यकाल 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से, वो छोटा कार्यकाल था, उन्नीस सौ अंठानवे से 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से 3 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे तक, 3 दिसंबर तक उन्नीस सौ अंठानवे तक था। बावन दिन का कार्यकाल था। इनके कार्यकाल के दौरान Delhi के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे विजय कपूर थे, विजय कपूर थे उन्नीस सौ अंठानवे में Delhi के लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल। सबसे लंबा कार्यकाल शीला दीक्षित का रहा है। शीला दीक्षित का कार्यकाल तीन दिसंबर, तीन दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से, तीन दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से, तीन दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से 28 दिसंबर 2013 तक, 2013 तक रहा है। 3 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से 28 दिसंबर 2013 तक कार्यकाल रहा है शीला दीक्षित का, यानी कि 15 साल 25 दिन, 15 साल, 15 साल 25 दिन इनका कार्यकाल रहा है। अभी बन गई हैं आतिशी, आतिशी मार्लेना, आतिशी मार्लेना। परंतु इनके जो टाइटल है मार्लेना, इनका कहा जाता है, मान्यता कहा जाता है कि ये जो मार्लेना है यूरोपीय क्रांतिकारी हैं मार्क्स और लेनिन, इनसे जुड़ा हुआ है, इनसे लिया गया है, मार्क्स से और लेनिन से इनका नाम जो टाइटल लिया गया है। तो इनके ऊपर कुछ टिप्पणियां भी होने लगी थी, तो इन्होंने अपने टाइटल को हटा दिया, इनका नाम आतिशी सिंह है, ये ध्यान रखिएगा, आतिशी सिंह है। ये 43 वर्ष की हैं, 43 इयर्स की हैं और Delhi की सबसे कम उम्र की महिला मुख्यमंत्री बनी है। तीसरी महिला मुख्यमंत्री होंगी हैं Delhi की, आठवीं मुख्यमंत्री होंगी, तीसरी महिला मुख्यमंत्री है, परंतु अगर मुख्यमंत्री क्रम का पद देखा जाए तो आठवीं मुख्यमंत्री है, Delhi की आठवीं मुख्यमंत्री है। सातवीं अरविंद केजरीवाल थे और आठवीं आतिशी। सबसे कम उम्र की मुख्यमंत्री हो गई है Delhi की। इनकी जो विधानसभा क्षेत्र है, कहाँ से विधायक बनी थी, कब बनी थी, तो कालका जी, Delhi के कालका जी क्षेत्र से ये विधान विधानसभा क्षेत्र से विधायक बनी थी 2020 में। 2020 में ये विधायक बनी थी कालका जी से। और 21 सितंबर 2024 को इन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली, ली है। और अरविंद केजरीवाल जब मुख्यमंत्री थे उस समय ये शिक्षा मंत्री थी, शिक्षा मंत्री इनके पास था, शिक्षा मंत्रालय इनके पास था। तो एक एक पॉइंट को हम लोगों ने समझा यहाँ। और अब चलते हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे। कहीं कोई डाउट नहीं है, अगर कोई डाउट है तो कमेंट में बताइएगा, मैं वहाँ क्लियर कर दूंगा।
चलिए, और किस पार्टी की है भी देख लीजिए, आतिशी और अरविंद केजरीवाल की पार्टी की है तो, तो आतिशी आम आदमी पार्टी की, आम आदमी पार्टी की है, यानी कि आप, जिसे कि शॉर्ट में आप कहा जाता है, आम आदमी पार्टी। तो कमेंट में यह बताइएगा आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। चलिए 2024 PT5 ये क्या है? यह एक क्षुद्र ग्रह है जिसका नाम रखा गया है 2024 PT5, और यह पृथ्वी का, इसे पृथ्वी का अस्थायी मिनी मून भी कहा जाता है, अस्थायी मिनी मून भी कहा, कहा गया है। यह क्षुद्र ग्रह पृथ्वी की तरफ आ रहा है और पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी के आधा चक्कर यह लगाएगा, यानी कि पृथ्वी यह है तो इसे आ रहा है तो पृथ्वी का यह आधा चक्कर लगाकर फिर आगे निकलेगा, आगे बढ़ने के क्रम में आधा चक्कर लगाएगा, इसलिए इसे, इस क्षुद्र ग्रह को पृथ्वी का अ-, अस्थायी, अस्थायी मिनी मून कहा जा रहा है। क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं? तो मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह के बीच में क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बेबनिका टाइफून। ये बेबनिका, बेबनिका टाइफून कहाँ आया था? तो बेबनिका टाइफून चीन में आया था। यागी तूफान के बाद यागी टाइ-, टाइफून आया था, उसके बाद ये चीन में बेबनिका टाइफून भी आया था और इसे यागी के बाद तो वहाँ तबाही हुई थी, इसके बाद बेबनिका से भी वहाँ बहुत सारे लोग प्रभावित हुए थे। तो यागी टाइफून से प्रभावित क्षेत्रों को मदद पहुँचाने के लिए भारत ने ऑपरेशन सद्भावना शुरू किया है। ऑपरेशन सद्भावना जो प्रशांत महासागर में यागी तूफान आया था, यानी कि प्रशांत महासागर भी ऑप्शन में हो सकता है या दक्षिणी तीन चीन सागर भी ऑप्शन में हो सकता है। यागी तूफान कहाँ से उत्पन्न हुआ था? तो प्रशांत महासागर या फिर दक्षिणी चीन सागर, दोनों को ही ध्यान रखिएगा। और इसे प्रभावित क्षेत्र कौन कौन से जिससे कि ऑपरेशन सद्भावना के तहत सहायता पहुंचाया जा रहा है? थाईलैंड, वियतनाम, लाओस और म्यान-, म्यांमार, इनकी सहायता की जा रही है भारत द्वारा ऑपरेशन सद्भावना के तहत में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चल-, चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है वंदे ट्रेन। भारत, भारत का पहला वंदे मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की गई है। कहाँ की गई है? गुजरात में। गुजरात में भुज से अहमदाबाद के बीच इस ट्रेन का परिचालन किया गया है। और इस ट्रेन को ये ध्यान रखिएगा, वंदे मेट्रो ट्रेन तो नाम था, परंतु इसका नाम परिवर्तन कर दिया गया है और नमो भारत रैपिड रेल रखा गया है। नमो भारत रैपिड रेल इस ट्रेन का नाम रखा गया, मेट्रो ट्रेन है। 16 सितंबर को इसका उद्घाटन किया गया था। इस मेट्रो ट्रेन का निर्माण कहाँ की, किस कंपनी ने किया है? तो चेन्नई में स्थित integral coach factory, I C F, integral coach factory Chennai की, इसने वंदे मेट्रो ट्रेन का निर्माण किया है। वंदे भारत, वंदे भारत का ही यह एक पहल है। तो वंदे भारत के वंदे भारत ट्रेन जो सबसे पहली जो बनी थी वो उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था ट्रेन 18। वंदे भारत अभी नाम रखा गया, परंतु पुराना नाम क्या था? ट्रेन 18। इसे सबसे पहले कहाँ चलाया गया था? तो न्यू Delhi से वाराणसी के बीच में 15 फरवरी 2019 में। इसे ध्यान रखिएगा, यहाँ प्रश्न बन सकता है, ये एक्स्ट्रा फैक्ट मैंने यहाँ बता दिया है। वंदे भारत को पहली बार स्टार्ट किया गया था 15 फरवरी 2019 में न्यू Delhi और बनारस के बीच में। कंप्लीट फैक्ट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेशनल इंजीनियर्स डे कब मनाते हैं? 15 सितंबर को। 15 सितंबर को इंजीनियर नेशनल राष्ट्रीय अभियंता दिवस मनाया गया है। राष्ट्रीय अभियंता दिवस क्यों मनाया जाता है? तो इस दिन भारत के महान इंजीनियर डॉक्टर सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म दिवस है। पंद्रह इनका जन्म 15 सितंबर 1861 में कर्नाटक में हुआ था, मैसूर में। मैसूर में इनका जन्म हुआ था। तो इनके ही जन्म दिवस के अवसर पर 15 सितंबर को नेशनल इंजीनियर्स डे मनाया जाता है। 2024 की थीम क्या है? इंजीनियर्स डे की 24 की थीम क्या है? तो इनो इनोवेटिव फॉर सस्टेनेबल फ्यूचर, ये थीम है। थीम को भी ध्यान रखिएगा। और 15 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस भी मनाया मनाते हैं। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस भी मनाते हैं, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। और ये भी जान लीजिए, विश्वेश्वरैया को, डॉक्टर सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को 1955 में 1955 में भारत रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। भारत भारत रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, भास्कर डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है किसके द्वारा, किस मंत्रालय द्वारा या किस मंत्री द्वारा? प्रश्न कुछ भी बन सकता है। तो मंत्रालय पूछा जाता है तो कॉमर्स एंड इंडस्ट्री यानी कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है, लॉन्च किया गया है। मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। पीयूष गोयल के पास कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मंत्रालय है, पीयूष गोयल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। और भास्कर का फुल फॉर्म क्या होता है? भास्कर डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है इसका फुल फॉर्म है Bharat startup knowledge access registry, इसका कंप्लीट फुल फॉर्म बनता है। और स्टार्ट इसे लॉन्च क्यों किया गया है? तो स्टार्टअप की जो कंपनियां हैं, स्टार्टअप की जो कंपनियां हैं उनको बढ़ावा देने के लिए, कंप्लीट एक जगह सारी सुविधाएं मुहैया करवाने के लिए इस प्लेटफॉर्म को, डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है, स्टार्टअप कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है M V A B N, ये क्या है? ये एक वैक्सीन है, एम पॉक्स वैक्सीन, पहली एम पॉक्स वैक्सीन है जिसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इसकी मंजूरी दे दी गई है। वैक्सीन का नाम है M V A B N. इसका निर्माण किया है बवेरियन नॉर्डिक द्वारा। ये जो बी एन लास्ट में देख रहे हैं ये कंपनी का ही नाम है, B for Bavarian, N for Nordic. इसके द्वारा इस यूरोपीय कंपनी है, इसके द्वारा यह वैक्सीन निर्माण किया गया है। एम पॉक्स की वैक्सीन है जिसके डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दे दी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। सुभद्रा योजना। सुभद्रा योजना की शुरुआत उड़ीसा सरकार उड़ीसा में की गई है। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। कब की गई है? प्रधानमंत्री का जन्म दिवस के अवसर पर 17 सितंबर को प्रधानमंत्री जी ने अपने जन्म दिवस के अवसर पर 17 सितंबर को सुभद्रा योजना की शुरुआत की गई है। नरेंद्र मोदी चौहत्तर वर्ष के हो गए, चौहत्तरवें अपने जन्म दिवस के अवसर पर इन्होंने इसकी शुरुआत की है। इसके तहत क्या होगा, उड़ीसा की महिलाओं को, जो उड़ीसा के नागरिक महिलाएं हैं जिनकी उम्र 21 वर्ष से 60 वर्ष के बीच में है, उनको प्रत्येक वर्ष प्रत्येक वर्ष दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। ये दो किस्त में दिए जाएंगे, दस हज़ार रुपये, पाँच हज़ार पाँच हज़ार करके दो किस्त में दिए जाएंगे इसको। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पुरुष एशिया हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2024 का हम लोगों ने देखा था, पढ़ा था, बार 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 हम लोगों ने पढ़ा था। किसका आयोजन चाइना के हुलुन बुयर में किया जा रहा है, जो कि आठ सितंबर आठ सितंबर से 17 सितंबर 2024 के बीच हो रहा था। उसकी विजेता टीम बन गई है भारत। भारत ने चाइना को एक जीरो से हरा दिया है, चाइना को हरा दिया है। और एकमात्र जो गोल हुआ है, ये एकमात्र गोल इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि एक गोल से चाइना को भारत ने हराया है। तो किसने गोल किया ये ध्यान रखिएगा, नाम जुगराज सिंह। जुगराज सिंह ने ये एकमात्र गोल करके भारत को विजेता बनाया है पुरुष एशिया हॉकी चैंपियनशिप 2024 में। तो महिला महिला एशिया कप 2024 ट्रॉफी का 2024 का आयोजन कहाँ होगा? राजगीर बिहार में होगा, नवंबर महीने में, इसी साल 2024 में ही नवंबर में राजगीर बिहार में होगा। और एशिया कप जीतने वाली भारतीय टीम पांचवी बार जीत लिया है, पांचवी बार इसने जीत लिया एशिया कप हॉकी चैंपियनशिप को। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फाइव डिकेड ऑफ पॉलिटिक्स, ये किसकी आत्मकथा है? तो सुशील कुमार शिंदे। सुशील कुमार शिंदे पूर्व सीएम है महाराष्ट्र के और पूर्व गृह मंत्री भी, केंद्रीय गृह मंत्री भी रह चुके हैं। ये महाराष्ट्र के पूर्व सीएम भी, इनकी आत्मकथा सुशील कुमार शिंदे की आत्मकथा है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है संतोष कश्यप। ये संतोष कश्यप को भारतीय महिला फुटबॉल टीम का कोच बनाया गया, भारतीय महिला फुटबॉल टीम का कोच बनाया गया संतोष कश्यप को। चलिए इंपॉर्टेंट ये फटाफट इन्फॉर्मेशन है, इसमें डिटेल क्या बात पढ़ना है। हैदराबाद मुक्ति दिवस कब मनाते हैं? सत्रह सितंबर को। सत्रह सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाते हैं क्योंकि ऑपरेशन पोलो के तहत, ऑपरेशन पोलो के तहत 1948 में, 17 सितंबर 1948 में, 1948 में हैदराबाद से निजाम शासन समाप्त हो गया था 17 सितंबर को ही, आधिकारिक रूप से समाप्त हो गया था 17 सितंबर 1948 में। ऑपरेशन पोलो के चलाए तक, ऑपरेशन पोलो ऑपरेशन पोलो को चलाकर निजाम का शासन को हैदराबाद से ख़त्म कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Mohana Singh, squadron leader Mohana Singh L C A Tejas, L C A Tejas उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला बन फाइटर पायलट बन गई है। पहली भारतीय महिला फाइटर पायलट बन गई है एल सी ए तेजस उड़ाने वाली। इन्होंने कहाँ उड़ाया है? तो तरंग शक्ति अभ्यास जो चल रहा है उसमें इन्होंने अपना ये कारनामा दिखाया, ये रिकॉर्ड बना है, इनके नाम से हो गया है मोहना सिंह के नाम से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है विश्व बांस दिवस कब मनाते हैं? तो 18 सितंबर को, 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाते हैं। अब विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को मनाते हैं। बांस क्या है? तो बांस सबसे बड़ा घास है, घास प्रजाति का ही है, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। 17 सितंबर और 18 का हम लोगों ने Current Affairs देख लिया, कंप्लीट है। इंपॉर्टेंट वीडियो कैसा बना है, कितना इंपॉर्टेंट है आप लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कमेंट में अपने विचार जरूर रखिएगा। मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।